नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम जो बात करेंगे, आप थंबनेल से आपको पता चल गया होगा। तो देखिए, थंबनेल से तो आपको पता चल गया, लेकिन इसमें आप सपोर्ट की भी ज़रूरत है, क्योंकि वो चीज़ें जो है मैंने जो लिखा है वो है आसपास जो है सुनने में आ रहा है, कोई बता नहीं रहा है। तो सपोर्ट आप नहीं करेंगे तो आवाज़ कैसे मैं उठाऊंगा, समझ रहे हैं आप? या फिर मेरा ही चैनल है तो मेरे चैनल से वीडियो वायरल होगा, इधर जाएगा लोगों में संदेश, तो जो फर्जी रहेगा वो पकड़ा जाएगा। तो उसी के लिए मैं ये जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ, इसलिए मैं आपसे हम्बल रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। सब्सक्राइब और शेयर नहीं करेंगे आप तो फिर आपकी आवाज़ जो क्या हो जाएगी, डाउन हो जाएगी और बहुत जल्द डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिर देखिए नुकसान किसका होगा वो तो मैं वीडियो में बताने ही जा रहा हूँ। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं कि आखिर उसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा अगर कोई अदर स्टेट का निवास बनाकर वो बिहार स्टेट की नागरिकता जो भी है वहाँ का निवासी बन जाता है, तो फिर ये जो मेरिट का जो गुणा गणित है वो किस पे इम्पैक्ट डालेगा। वो बहुत आसान भाषा में आप समझ सकते हैं कि अदर स्टेट का अगर वो कन्वर्ट हो गए, क्या हो गया वो, या तो वो ई डब्ल्यू एस के लिए ऐसा काम करेगा वो, या ओ बी सी बनने की कोशिश करेगा, या फिर एस सी एस टी बनने की कोशिश करेगा। तो वो जनरल तो नहीं बनने की कोशिश करेगा, क्योंकि <coughs> जनरल वो खुद अदर स्टेट में ही काउंट हो रहा है और वो बिहार में जाकर क्यों वो जनरल बनेगा। मेरिट में कोई मतलब बोल सकते हैं इम्पैक्ट नहीं पड़ रहा है, डिफरेंस ही नहीं है। तो अदर स्टेट का जो भी कैंडिडेट होगा, या तो वो ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करता होगा, या वो ओ बी सी का होगा, वो एस सी का होगा, या फिर एस टी का होगा, ताकि वो बिहार में जाए और वहाँ का निवास बनाकर इन सब कैटेगरीज में बहुत ही ईजिली अपना मेरिट बनवा सके और सीट पे जो है अपना कब्जा जमा सके। जनरल का लड़का जो है अदर स्टेट में जो भी है वो बिहार स्टेट में जाकर नागरिकता नहीं लेगा, क्योंकि वो भी जनरल ही रहेगा, वो अपना टाइटल तो चेंज कर नहीं पाएगा, इतना धोखाधड़ी नहीं कर पाएगा वो। लेकिन E W S, O B C, S C, S T वाले जो बिहार में जाकर अदर स्टेट का कोई भी स्टेट हो सकता है आपके ट्वेंटी एट स्टेट में, वो वहाँ पे ज़मीन लिखवा के अपना फर्जी, फर्जी तरीके से, या फिर ज़मीन उसका नहीं है कुछ भी <laughs> दिखाकर वो अपना निवास बना के वो आपकी सीट को जो है हड़पने के लिए तैयार है। और बहुत सारे ऐसे स्रोत मिले हैं कि मतलब वो फर्जीवाड़ा हुआ है, बहुत सारे निवास बने हैं। वहाँ के अधिकारियों को भी पता होगा कि इतने सारे निवास अचानक से कैसे बने उस ब्लॉक में जहाँ पर भी ये निवास बनता होगा हर एक तहसील में, केवल इस भर्ती के लिए।
तो ये किसकी सीट पे इम्पैक्ट डालेंगे, ध्यान से समझिए इसको। अब देखिए, अगर अदर स्टेट का चला गया लड़का बिहार, तो अदर स्टेट वाला इधर जनरल में है और बिहार में भी जनरल में है, ओबीसी है, एससी है, एसटी है, ईडब्ल्यूएस है। अब समझिए इस बात को, जनरल वाला अगर है तो वो तो जनरल बनेगा नहीं, तो ये वाला रास्ता जो है पहले क्रॉस कर देता हूँ, ये पॉसिबल नहीं है। अगर इधर का ओबीसी वाला है तो यहाँ जाके इसका प्लेस जो है रिप्लेस कर लिया, ओबीसी बन गया वो यहाँ का जाकर। या फिर मान लीजिए एससी है या एसटी है तो फिर ये भी जाके यहाँ पे बन जाएगा। तो अब देखिए इसको फ़ायदा कैसे हो रहा है। फ़ायदा कैसे हो रहा है कि अगर ये नहीं जाता, इधर रहता तो ये जनरल में ही काउंट होता, ना कि ओबीसी या एससी एसटी का उसको आरक्षण मिलता, क्योंकि वो अदर स्टेट का है, इसलिए जो है उसे जनरल कहा जाता और जनरल में मेरिट बनती। लेकिन जब यहाँ पे गया तो उसको रिजर्वेशन मिलने का हकदार हो गया है। अब नुकसान किसका किया वो? नुकसान किया वो बिहार के कैंडिडेट का। बिहार के जो कैंडिडेट हैं उनका नुकसान किया। कैसे किया वो? क्योंकि है वो अदर स्टेट का और वो बिहार में जब चला जाएगा तो उसकी मेरिट बिहार के ओबीसी एससी एसटी पे बनेगी, तो वो बिहार के जो भी लड़के होंगे ओबीसी एससी एसटी की, उनकी सीट को वो रिजर्व कर लेगा और उनकी जो सीट को क्या कर देगा, वो कम कर देगा। इससे जो बिहार के जो स्टूडेंट रहेंगे या अभ्यर्थी रहेंगे वो उस सीट पे नहीं जा पाएंगे। कब? इस कंडीशन में जब उनका मार्क्स कम रहेगा तब। हो सकता है उनका मार्क्स ज़्यादा रहे तो ये जाके भी उनकी सीट नहीं ले पाएगा, क्योंकि वो मेरिट में छट जाएगा। लेकिन अगर ये देखा जाए ओवरऑल तो वहाँ की मेरिट नीचे जा रही है, जो कि मूल निवासी बिहार के हैं, क्योंकि संख्या कम है। जब संख्या कम है तो मेरिट कम जाएगी, सीट ज़्यादा हो जाएगी। लेकिन जब वहाँ पे अदर स्टेट के लोग उसमें कैंडिडेट जब एंट्री कर लेंगे फर्जी तरीके से, फिर से समझ लीजिए, तो संख्या बढ़ जाएगी और मेरिट हाई हो जाएगी। अब उसमें बहुत तेज़ लड़का बिहार का होगा तब जाके उसका सिलेक्शन होगा, नहीं तो फिर वो मेरिट में छट जाएगा। वैसे नहीं छटता वो, क्यों? क्योंकि संख्या जो है उसकी कम है और सीट ज़्यादा है। समझ रहे हैं आप? समझिए इस बात को। तो आप इस समझ, इसमें इस लॉजिक को समझिए कि अगर अदर स्टेट का लड़का जो है अगर वहाँ पे जाके एलिजिबल होता है तो बिहार स्टेट के कैंडिडेट का जो कि ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करता है, उसकी सीट को नुकसान पहुँचेगा। तो ये तो नुकसान मैंने बता दिया, नुकसान किसका हुआ। अब फ़ायदा देखिए किसका होगा। प्रॉफिट होगा अदर स्टेट के अदर कैंडिडेट को।
प्रॉफिट हो रहा है अदर स्टेट वालों को। कैसे होगा कि अदर स्टेट का जो लड़का जो है बिहार जब चला गया तो इधर संख्या जो है जनरल में कम हो गई, ठीक है, संख्या इधर जनरल में कम हो गई क्योंकि वो कोई एक ही सीट लेगा वो, तो अदर स्टेट में जो नंबर ऑफ कैंडिडेट रहेंगे उनकी संख्या इधर कम हो जाएगी क्योंकि वो ट्रांसफ़र हो गए मैक्सिमम किधर, बिहार की तरफ। तो यहाँ पे जो है मेरिट में थोड़ी सी गिरावट आ जाएगी जनरल में अदर स्टेट के लड़कों का, क्योंकि वो भले से इनके जनरल से ज़्यादा मार्क्स पाया हो, हो सकता है वो ज़्यादा बहुत मार्क्स पाया, लेकिन अगर वो ओबीसी का ही है तो उसको जितना कटअप की ज़रूरत है उतना क्रॉस करके वहाँ का ओबीसी का सीट जो है वो क्या करेगा, कवर कर लेगा, एस सी एस टी का कवर कर लेगा। तो इधर की जो मेरिट है वो कम कर देगा अदर स्टेट का, क्योंकि इधर जो है लड़के कम हो जाएंगे, उधर ज़्यादा हो जाएंगे, तो उतनी भारी मात्रा में तो वो नहीं जा पाएगा, ऐसा मेरा मानना था कि कम ज़्यादा होगा, बट ये वाला काम तो नहीं हो पाएगा पॉसिबल कि जनरल की मेरिट ही वो कम करेगा, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा संख्या में वो नहीं जा पाएगा, लेकिन नुकसान वो करेगा इन लोगों का, जो कि मैंने बताया कि बिहार स्टेट के कैंडिडेट का वो नुकसान बिल्कुल करेगा। वो क्यों करेगा कि उसका मार्क्स ज़्यादा रहेगा, अगर O B C, S C, S T और ई डब्ल्यू एस में है तो पहले उसी को रखा जाएगा, वहाँ के लोगों को नहीं रखा जाएगा। लेकिन जो ये वाला लॉजिक था कि अदर स्टेट के जनरल का मेरिट जो है कम होगा, तो ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि उतनी संख्या में वो जाएगा नहीं, लेकिन इधर अदर स्टेट वालों को फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन इनको नुकसान हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वो अदर स्टेट से अगर बिहार स्टेट में ज़्यादा, अगर उसका ज़्यादा नंबर है तो फिर वो पहले वही रखा जाएगा, वो तो जनरल मेरिट में भी है तो पहले उसको ही रखा जाएगा। बात को समझिए, ज़्यादा नंबर वाले को ही पहले रखा जाएगा, उसके बाद जो है अदर सीट अदर स्टेट की भरी जाती है। तो इसके लिए आप इस समझिए इस फर्जीवाड़े को अच्छे से, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट करके मुझे बताएंगे। और जितने भी ये इस तरीके के करप्टेड लोग हैं, फर्जी हैं, जिनका न तो बिहार में निवास का प्लेस है, न ही कोई ज़मीन है, न जगह है, न उनके पेरेंट्स वहाँ रहते हैं, उन्होंने पैसे के दम पर जो है निवास अपना बनवाया है और वो जो है बिहार राज्य के अभ्यर्थियों का सीट जो है हड़पने के चक्कर में पड़े हुए हैं। ऐसे लोगों को आप कैंपेन चला के अभी जब तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो रहा है उसके पहले ही आप जो है इस चीज़ों को आप वायरल कर दीजिए ताकि वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आए और वो पकड़ा जाए।
और वहीं पे धर दबोचा जाएगा और उसको जेल भी हो जाएगी। अगर आप इसमें चूक जाएंगे तो उसका वेरिफिकेशन हो जाएगा, तो फिर अगर वो नहीं पकड़ाया तो इंडिविजुअली बाद में होगा, पकड़ाएगा कि नहीं पकड़ाएगा, क्या होगा क्या नहीं कोई नहीं जानता, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वो पकड़ा जाएगा, धर दबोचा जाएगा तो वो बाहर हो जाएगा। सिंपल से लॉजिक यही है बस। और बहुत लोग ऐसे कमेंट करके धमकी भी दे रहे हैं हमें कि सात पुश्ता तुम्हारी बीत जाएगी, तुम पकड़ नहीं पाओगे, वो चला जाएगा, जो भी है सब लीगल है, ये है वो है, ऐसी तरीके का वो गलत तरीके से बयानबाजी कर रहे थे। मैंने कमेंट उनका रिपोर्ट करके हटा भी दिया क्योंकि गाली गलौज ठीक नहीं है। लेकिन मैं आपको अवेयर यही कह रहा हूँ, सिंपल से आप बस समझ आइए कि कोई भी अदर स्टेट का लड़का अगर वो दूसरे राज्य का है, बिहार में गया तो अदर स्टेट से इधर से जा रहा है तो इधर संख्या कम हो रही है, तो क्या अदर स्टेट को फ़ायदा होगा? फ़ायदा तो इधर बिल्कुल नहीं होगा। लेकिन बिहार की स्टेट के जो E W S, O B C, S C, S T हैं, उनका ये नुकसान करेगा बिल्कुल साफ साफ एक शब्द में। अगर आपको इसको रोकना है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम या उससे पहले आप अवेयर रहिए। अगर आप किसी लड़के को इस तरीके के संदिग्ध अवस्था में जानते हैं कि उसने बनवाया है, बात फैल जाती है, तो आप उसके खिलाफ तुरंत कंप्लेन कर दीजिए, वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ही धर दबोचा जाएगा और आपकी सीट जो है रिजर्व रहेगी, क्योंकि आपने भी मेहनत किया है। अब वो सिर्फ नौकरी पाने के लिए इस तरीके का फर्जीवाड़ा किया हो, पैसे के दम पे कुछ भी आजकल हो जा रहा है। तो मेरा वीडियो बनाने का मतलब ये था आपको अवेयर करना, ठीक है, तो आप अवेयर हो जाइए। अब ज़्यादा से ज़्यादा जो है इस चीज़ों को आप वायरल करिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कोई नया अपडेट आता है तो। मैंने एक वीडियो भी बनाया है फीमेल पे, कैंडिडेट पे, जिन फीमेल को उनके जाति और निवास में कन्फ्यूजन है कि किनके नाम से होना चाहिए, वो जाके मेरा वीडियो देख सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।